आज के कालखंड में हम आपको प्रिपोजी संद्स पार्थापी स्पीच का छटवा प्रकार ठीक है इसके बारे में आपको पढ़ाएंगे इसके पहले हमने आपको नाउन अर्थाथ तंग्या प्रणाउन अर्थाथ तरो नाम आज के इस पिरेड में हम आपको को प्रिपोजी संद्स पार्थाथ संबंद सुचक अव्यास अव्यास के बारे में लिकार बहुत बढ़ी है बटा ताली बढ़ा लेजिए प्रिपोजी संबंद सुचक अव्यास के प्रिपोजी संद्स पार्थाथ हिंदी में इसका अव्यास क्या है और इसका प्रियोग कहां करते हैं तो इसका अंसर प्रियोग कहां करते हैं तो इसका अंसर बगरीगे दा वार्ड और ग्रुप आप वर्ड्स विच आर पुट बगोर नाउट और प्रोनाउट तूस्टो रिलेसान विल अधर वर्ड कार्ड पेपोजी संद्स क्यां आपड उसका इसका मत्रब यह हुआ , लिक्षे जाते हैं यह लिखे जाते हैं सब्सक्राइब के पहले तूसों दिखाने के लिए दर्थाने के लिए क्या दर्थाने के लिए रिलेसा यह संबंद्र विद्र अधर वाड़ दूसरे सब्सक्राइब कहते हैं अब सब्सक्राइब के लिए उन्हें संब्सक्राइब कहते हैं यह संब्सक्राइब कहलाते हैं अब लोगों को बहुत बढ़िया वेटा कि आपको इसको याद रखने की बात है कि ऐसे सब्सक्राइब हम संग्या या सरवनाम अर्था नाउंस और प्रोनाउंस के पहले लेखते हैं यह लगाते हैं और फिर वह सब्सक्राइब दूसरे सब्सक्राइब कर लिए हैं तो ऐसे सब्सक्राइब कराइब duty सब्सक्राइब इस एक पर दख दरकाव और किंगे डरकाव गाय इस है इन दाप एओ अधार गाय थे तुमें है काने है इस अब देखिया आपके जो इन का प्रयोग हुआ है यह फील के पहले अगा इसको फील एक संज्या है इसके पहले अगा है और इससे खेट का सम्मद काउ से बताया जाना है, अर्था काउ कहा है, खेट में है, तो में सब या इन सब क्या है, प्रिपोजिस्टन है, सम्मद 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 है, एक्जाप नमर टू, आप भुक इस आन दा टेबल, यहां पर अतार दा भुक, आप पुस्तक इस है, आन दा टेबल, तो यहां पर तेबल के पहले, यहां आन लगा है, जो की एक प्रिपोजिस्टन है, और टेबल का पुस्तक से सम्मद बताय जा रहा है, इसने यहां पर आन जो सब्द है, वार प्रिपोजिस्टन है, फ़र एक्जाप लेजिए, दा टियार जब्ड इंटू दा रिवार, क्या मतला हुआ, दा टियार हेरार जब्ड कूद गई, यह कूदी, इंटू के भीता दा रिवार नदी, अर्थात हेरार नदी ने पूद के नदी के हम गया, तो यहां इंटू का परोग क्या गया है, इंटू रिवर के परेलगा है, वो एक नाउन है, है ना, रिवर एक नैँं है को इतने इंटू के नहीं है, वीए, नैन परेलगा है, और इसका सब्भद बथायर से बता जैना है, हेरार नदी निए पूद गया तो ऐसे सब्द जो की दूसरे सब्दों से संब्द बताने का जबुत अपर प्रोण। सब्सक्राइब लोगों को तक ने आगे प्रिपोजिस्टन खाए जो कि प्रिपोजिस्टन है इनको समझ लेते हैं पहले हमने लिखा है इसका वीनिक हमें हिन्दी इने को तक में लिखा हुआ ब्रेकेंट में लिखा है कि अहें का मस्रा होता है आगे को लिए आहें याने आगे बिहाइंड याने पीछे दिफोर पहले आपकर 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 करने भी कर एक होता है आव कर पर कि यह है इसका मतलब होता है सामने या की ओर भी ओर या सामने दोलों होता है ठीक है अक्रास आरपार नेरबाई नेरबाई आसपास अक्रास अक्रास यहां पार या के पार भी कर सकते हैं थ्रू का मतलब है द्वारा या जरिये रिजर कारां फार फेतु के लिए यह सब्दा आगे फार यह है एप्या भारे में दूर और यह वहार फारे में के लिए है यह तुट कि इतने सारे नहीं करोगे नहीं करें लोगों को तो इनको अब क्या करना है रखना है ठीक है चलिए इसके आओ और भी कुछी सार्व इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं ठीक है बेटा है वेडर साथ या संग अराउंड आजपास यह भार यह ओनली माक्र एवर अंटिल तक तू को या तक कंप्लीट भार इंक्लूडिंग समय और कंप्यार अपेच्छा तो बेटा यह हमने कुछ प्रिपोजिस्ता आपको बताए और इनको यार करना है और तभी आप इनका प्रियोग कर सकते हैं ठीक है बहुत बढ़िया आगे जाते हैं कोर्शें नबर थ्री राइट टाइप आप प्रिपोजिस्ता अर्था संबन सुचर के प्रकार लेखिए राइट लेखिए टाइप आप प्रिपोजिस्ता संबन सुचर के प्रकार सब्सका है ने अर्था च्यार है कि यह संपल प्रिपोजिसों बोलिए यह साधारण संबंध च्यारण इस जब्स स्थर में क्या होता है उस अकेले सब्सक्रण के पहले करते हैं इस लिए वाले जो प्रिपोजिशन है वह सिंपल प्रिपोजिशन कहलाते हैं सामाने सम्मद सुचक सब्द कहलाते हैं ठीकर जिसे उठाने लिए यहां पर एट का मतलब होता है को यह पर भी होता है पर बाई से के द्वारा और के लिए यह तू तू में आउर बाहर तू ग्वारा से तल तक तू तो अब उपर तो यह किसी नावन नावन के पूर करके दूसरे नावन नावन से सम्मंद बता दें ठीकर दूसरे बेकार है कंपाउन ब्रिपोजिशन बोले कंपाउन ब्रिपोजिशन कंपाउंड का मत्द होता है सायूप क्या होता है वो आपस में जुड़कर बनते हैं कि कि कर आए संयुक्त संब्द में अर्था कंपाउंड प्रिप्र इसली तो ज़िए आपस में जुक्ते हैं तो वे कहुआ आते हैं क्या क्किलते हैं वे कहुआ नदेखें लें में अरह हैं तो अराउंड मेरे को अ और राउंड उना हुआ है अर्थाद सब्दों के हिस्ते, सब्दों के भाग वो दो या दो से अधिक सब्द खंड जुण करके यह प्रिकोशिसर्ट बजते हैं इसलियर को हम अधिक सब्दों में हम किसी नाउं यह प्राउं के भीडाते हैं और उसका दूतरे नाउं यह प्राउं यह सम्बंध पताते हैं या K सहित, लिए कंदी पहले या पूर्व विहाईड या पीछे, लिए पीछे बिलो या नी वीचे, बिलो या नी वीचे, मिलऴ या नी में, इंसाइड याने के भीतर आउसाइड याने बाहर ठीक है तो यह है तुम्हारे प्रिपोजिसर यह है कंपाउंड प्रिपोजिसर यह दो या दो से अधिक सिलेबन आपस में जुड़े हुए है इसले को सम्साइड का संबंद सुचक सब्साइड तीसरा है है फ्रेज प्रिकोजिसर दोले प्रिचिमस अब फ्रैस का मतलब होता है किसी यह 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 ने जब कोई हम वाक्य लिखते हैं तो उसका पूरा एक अर्थ होता है तो उस वाक्य का एक टुकड़ा या एक हिस्सा जिसे हम क्या कहते हैं वाक्यास कहते हैं और अंग्रीजी में कहते हैं अर्थाद यह जो घीञês होते हैं यह दो यास्व सब्सें सब्सें से मिलकर बनते हैं कि कि न चोखी में का हिस्सा एक होते हैं एक का क्कड़ा खंड़ ऑन फंजह थैकर टो इसको कि वाक्यांस सिर्श कम पूचक सब्सक्रांग कहते हैं इनके अधार लेजिए अकार्णीन टू कांडीन है इसलिए यह फ्रेज का काम कर रहा है याने वाक्यांस है यहांने के अनुसार, विगाद आप, के कारण, बाई वे आप, के रूम में, यहांने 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 के रूम में, इन फेवर आप, के पप्स में, इन लिव आप, के एवज में, के स्थान पर, के सांकर, आन एकाउंट आप, के कारा, विद एन आई टू, एक आँच से, विद रिफ्रेश्ट तू, के सम्मन्द में, विद रिगार्टू, विचार्ते हुए, विचार करते हुए, या आदर करते हुए, तो पेटा, ये था तो महारा किसरा फ्रेश्ट प्रिफोजिशन, अर्था वाक्यांसे का सम्मन्द सुचट, अब चौतर प्रकर जो आता है, वो अर्था पार्टिसिपल प्रिकोजिशन, बोलिये, पार्टिसिपल प्रिकोजिशन, अर्था क्रदलतिक सम्मन्द सुचट, जब आप बड़ी कच्छा में हो जाएंगे तब आपको यह बहुत अच्छे समझ में आएगा केवल आपको इसमें उधार समझना है क्या है यहां जो नीचे दिये गए संबल सुझेक सब्द हैं अर्थार प्रिपोचिसंस हैं वो एक पार्टिसिपल का काम करते हैं जब आप तो उसमें पार्टिसिपल आपको पढ़ने को मिलेगा तो प्रटिसिपल को करते हैं तो यहां पर सबहरान ao P5 मतलतते का संबंद सूझा कई अ supreme को छोड़ कर बोलिये को छोड़ कर बैरिंग को छोड़कर कंसर्मिंग विसाय में ड्यूरिंग के दवरान या के दर्म्यान पेंडिंग लंबे या हपूर्ण रिस्टेक्टिंग के संदर्में कचें हर्दय विदारक या मर्म भेदी आप लोग ये वाली बात बड़ी कच्छा में पढ़ोगे तो आप लोगों ने प्रिपोजिशन के बारे में पढ़ा आपको क्यों या ईह रखना है की परिपोजिशन वे हसाब क्यों होते हैं जिन्हें हो कि किसी नावन या प्रोनावन के पहें लगाते हैं उससे क्या होता है उसका संबन बान के जो होता है पहले पहले पोजिशन यह इसलिती में रखना ठीक है इसका मतलब वो प्री पोजिशन बास अब लोगों को बहुत अच्छी बात है बिटा ताली बजाएए तो बोले जैहिं जैहिं झाली था सिरी भास और दो झाली जैहिं बात है बिटाएएजन यह इसका मतलब बिटाएएएएएएएएगाओश सब्सक्राएएएश जैजे लिए बात है इसका मतलब चॉबसों तो पोजदके इसका मतलब जजें वह इसका हो म memories कर